Hello friends, welcome back to Cute Sisters Cute Sisters Cute Sisters Friends, हाई की वीडियो में बोजे एक बहुत बड़ा सबग मिला तो चलो जल्दी-जल्दी अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं और वीडियो को स्टार्ट होने से पहले आप इस वीडियो को लाइक की जिये किजिए और सब्सक्राइब पीजिए तो चलो जल्दी जल्दी अपनी वीडियो स्टाइब करते हैं ज्वानी मेरे साथ मेकानिक्स खेलेगी यूदे कीस क्या बनाना भूस बनाना भूश बनाना है वो तो मुझे दिखी रहे ए पैसस क्या हो रही है यहां अगर यूद्धिंगा पर्चार आधर कर दो मेरे माँस काड़ींगी है अच्छो तेरा लाज़्टे समिशन का अभी मेना लो जाके लुखानी तुझे तुझे तुपता ही है मैं चैंपिन हूँ तो मैं जल्ली से बना लूगी चाज रखेलने चाहरी अपने टाइमी वेस्ट करडी किता अचा हो रहा है अजब काटूल अब तो मैं काटून हर रोज देखा करूंगी रहा है मैं मैं तो मैं कर रही तो मैं नहीं कर रहा है मैं यह नहीं कर रही डिवार्थ? तुझी किया एकजानिस में नम्मर कटेंगे, तब पता सोलेगा, कि कि… ओगे तरी ले जच्च! जच्च! आप में रुमोर्टे नगा? वहत निदे रे वितागे लोली? दे रे मोर्ट! ने तुझे? रे मोर्ट! रे मोर्ट! अच्छा माम्मी यह रहे पुर्णा यह मुझे पढ़ाए मैने पढ़ाए मारकर रही है और हुगी है अरे आवे गोनो डांस के आशे या मम्मी आशे तह मजा आया दांस करने के पड़ी तह अच्छा पील हो रहे है आवे तुझा पाइन आवा हर्जी अच्छा तू ना चुकर तू चुकर तू अच्छ कर दो कि और रहे हैं तू तू रहुदी के लाभ़ा तुम्हार काम नहीं है यह क्या रहे हैं ।ूले पड़ी के लाभा और तू रहची रहुती है चलो कुछ खा का लो इन्हें को कुछ किलातु वार है.. उपने के लिए उपने के लिए नाजमराइस करने दे हैं.. मैं बाग हूँ.. मैं बच्च अशुट मैं देखा.. जब अग बेड़ी आपे नाजमराइस कि लिए नाजमराइस बहुत पसंदे है.. हुआ पूपर ऐसे प्लेघी के जाए थे मेधी में तोनी ककर प्लेघी में प्लेख़वेड़वेड़वेड़ तोनी ककर आपट देखू बर्ड जिनी? जिनी? मुझे आपकी बहुत टेंशन रहती है बेटा क्यो? बेटा आप अगर रिवीजन नहीं करोगे तो आपके नाप्स कैसे आएंगे आप इतने अच्छी हो पढ़ाई में आप रिवीजन ही नहीं करते हो अब आपके अधा दान्स क्लस आ तैन कर राईंगे और आपके घर पर डांस करने लगे कम से कम स्टडी तो कर लो बिटा खाना टोखा लो इतना इस चीज का पैसेन कम से कम पढ़ाई तो करो अपके मार्क कैसे आएंगे जो आपके 90s में माट्स आते हैं, वो 70s में ही रह जाएंगे, बिटा दर रिवीजन ने करोगी क्या ममा दान्स कोई तो रोगती है, बस कि इती सी वास के लिए वो तो ग्वानी भी तक से मुझे बोलती है जाएंगे, बसे दान्स कोई चालाद हने इसे करने के, आचा हम तो खाना करें अचालाएंगे, पैसे लगाना पड़ेगा जानी, चल बहारे तो अच्छा मुझे हो रहे, चल खेलने चलते हैं रीके वेसे भी मेरे शाई पड़ाई हो गई है, कल मेरा अधान्स इसक्षर की सब खरे जसे अब जसे हुआ जस खरे से जसे हुआ है कर दो कर दो डिए. पारे लाठीज जेवा पारे वो नेखेट जाले. So il आरोन झारीजग से जाले तपय क्या झारें, लाठीजर है आरोन गजिए उनका, जाले एक पाले वीजिए है जाले टो टुजए, है जरुदक है राचेश्ट जे फो उनका, कुछ? करो अब तो थोनी पीनिया तो मेरी शिकाय पीनि करेंगी वह मपीत है करो मोट में खेली नहीं कि अरे बहुत देर हो गए बच्चे अभी तक आय भी नियों बाहर मौसम भी इतना बिगड़ रहा है चाहके आ तो मुझे ही चेक करना पड़ेगा बतानी कहा रहे गए कि अब आपको डर क्यों लग रहा है कि बारं देर हो रहा है विजली भी कड़क रही है कोई बात ने आज़ा में पास आज़ा अरे यह क्या यह तो घर में भी ब्लैक आउट हो गया लगता कोई शौट सर्केट हुआ है बहुत बड़ा दुआनी जिनी का है बिटा जिनी थी मे इसको लेकर आती हुआ है ना आप आप यहीं पर रुखो ठीक है और मेरे बड़ा चल कोई बात निमेता दीदी भी तो केली भार है ना मैं चल केंडल जलाग जलाकर केंडला आट हो यहां से मत हिलना इस टोफे पैसे ठीक है कहीं भी मत जाना बहू तल्वे तंदेर हो रहा ह बेटा, मैं केंडल लेकर आती हूं, है ना, और फिर मैं दीदी को लेकर आती हूं, चलो हटो, बस लयां से दिलना नहीं द्वानी, ठीक है? द्वानी डरों नहीं, बच्चा मम्मा आ गई, केंडल लेकर आई मम्मा, बहुत अंधेरा हो रहा है सहीं में पूरे घर में, दीदी भी मानती नहीं है, इसको खेल के आगे कुछ नहीं सूचता अब अच्छा लग रहा है आपको थोड़ा सा, थोड़े रौशनी हुई, रुको मैं और केंडल ओन करती हूँ बस कच नहीं करना, चीक है मैं दीदी को लेकर आती हूँ है बताओ, आज तो लगता है मेरको कोई धुआनी बहुत बड़ा शॉर्ट सर्केट हुआ है, में को लगता है लाइट शैट पूरी रात नहीं रहेगी, आपने रिविजन कर ली अपनी सारी है, है ना, आप सो जाना फिर है ना, वे टड़र हो मत है, मैं दीदी को ले आओं क् आप केंडल जुला जाती हुए जिससे अप टच नहीं करना केंडल को में सामने से पटाफर सदीदी को ले कर आती हुए, ठीक है आप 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 प्लीज रहता है अज़े आप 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 चल उनी में लेकर आप डर्ना मेरे ठीक है, मैं थोड़ी सी रौश्नी कर दीए वेटा है ना, बतानी कहा रही गई अर्यागा अगी सिन्या मैं तो तेही चिंता तुरी थी थी पेटा, तु कहां रही गईती मम्मी बार मेरे उपर होले भी गिडियों बारेश भी हुई मेरे उपर बहुत है मम्मी तो आप आई पुनी तो अनी के साथ ही आजाते न आप देखो कितना अधेर और आप पूरे में ब्लैक आउट हो रहा है बिटा मम्मी एर अने पूरी रात लाइट ही नहीं आईगी कोई शौट सर्केट है बहुत पड़ा ऑग मेरे तो कुछ रिवीजन ने की मुझे साभाते बस रिवीजन तो बेटा मैंने कितनी बार आपको कितनी बार बहुन किया ता जिनी कि अपना लिवीजन करलो कल पे मठ डालो अपना काम आपकी इतनी गंदी आजाते हेगी अपना हर काम कल पेड़तीज मेरी amma ma! had my pokütün now ममा, Łaldi ma'ma cela what I am क्र ट्रब शुप और चुप और चाल है के वापने जो अंधेरे में कैसे लौगे लो वन केंडल ले जओ अब मैं और से जान लेका रहु आप हैं और टुप से जाना क्यों तुप लिटे गुटा कमाल कर दिया बच्चों ने सही में है मम्मी पापा की जान ले रखी है ये नहीं है कि पहले से ही पढ़ाई कर लें अपना पहले से इसले बस कर लें अब देखा हैं टाइम पे क्या हाल हुआ है जिनीका कम से कम अपना रिविजन होता तो रात को सो तो जाती है राम से आके ये लो मम्मा ला इंदी का चैप्टर आ रहा है ये गुरू और चेला गुरू और चेला आ रहा है अपका देखो अब इतने अंधेरे में आपके ऐसे बढ़ोगे न है आपको कुछ सोचना चीए न अपना काम कल का का कल पे क्यों डालते हो अपना काम आज का काम उसे देखो उसने अपनी रिवीजन कर रखी थी तो उसकी मेंको टेंशन भी नहीं है और आपने रिविजन निकर रखिया, मैं कब से कहाई रहीं कि हर दिन आदा आदा गुंटा भी पढ़ लो जिससे आपकी पूरी रिविजन हो जाए, आप माले मेरी बात? नहीं माल, चलो अब रो मैं पढ़ाते हूं आपको चलो गुरू एक थे और एक था चेला, चले घूमने पास में थाना धेला, चले चलते-चलते मिली एक नगरी चलो, अब ये चेप्टर तो हो गया आपका रिवाइस मम्मी, आज मुझे बहुत बड़ा सबक मिला, मुझे टाइम की कोई वैल्यू रखूंगे चलो, एटलीस समझ में तो आई आपको, आप मेरे को देखो, आपको कैसे पढ़ाना पढ़ा है मैं अंधिर में पढ़ी हूँ, बाहर कितना ब्लैका हो तो रहा है, पूरे आंधी तुफान आया पढ़ाया, ओले पढ़ रहे हैं और मैं केंडल जला के आपको पढ़ा रही हूँ, बंभी पापा इतने बड़े हैं, आपसे उन्होंने बहुत लाइफ देखी है, आपसे जादा हो जी हैं ठीक है, तो इसलिए अपने लाइफ की एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करते हैं ठीक है, सॉरी मुमा, आगे से में टाइम की बहुत वाल्यू रखा करूँगी, आज मुझे एक बहुत बड़ा सबख मिला तो फ्रेंज, आगे की वीडियो देखने से पहले, आज का हमारे क्वेश्चन है कि बल्ब किसने इंवेंट किया था, अगर आपको आंसर पता है तो डिस्क्रिप्शन में दी हुए लिंक पर कमेंट करो, तो चलो चलो जल्दी जल्दी अपनी आगे की वीडियो देखते हैं तो बच्चो इस टोरी से आपको क्या मॉरल मिला, जल्दी जल्दी मुझे बताओ, समझ में आया क्या मॉरल मिला, इस टोरी से हमें हमने यह सीखा कि हमें अपना काम, आज का काम कल पर नहीं डालना चाहिए, यानि टाइम की हमें हमेशा वैल्यू रगनी चाहिए, जैसा जि वह भी काम करना है, मैं यह नहीं कर रही कि पढ़ाई करो, लेकिन हर काम की वेल्यू रखो और टाइम की वेल्यू रखो, अपना सारा काम समय पे पूरा करो, तो हम उम्मीद करते हैं, आपको मारी यह वीडियो बहुत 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 पसंद आई होगी, तो इस लिए इस वीड वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सबस्क्राइब कीजिए